हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे हो गए और अपने घर में सुरक्षित हो गए। आज का ये वीडियो मैं लेके आया हूँ उन वर्ड्स के बारे में जो सुनने को मिलता है ट्रैवलर्स से, जो पहली बार आप सुनते हो, जिस वर्ड्स को आप सिर्फ एक ही बात कहते हो,
ये का बवासीर बना दिए हो?
जैसे कि Hitchhiking, Couchsurfing और भी ढेर सारे सब। इस वीडियो में इन वर्ड्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा और कुछ टिप्स भी दूंगा, और वीडियो के आखिर में मैं अपने स्टाइल में इसको कंक्लूड करूंगा, लोग इसका क्यों यूज़ करते हैं। यदि आप इस चैनल पर नए आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिसकी ना ही कोई फीस लगनी है ना ही कोई स्टोरेज। इससे एक फ़ायदा मेरा होगा कि मुझे मोटिवेशन मिलेगा आगे वीडियो बनाने के लिए, और जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उसे तहे दिल से शुक्रिया। चलिए आपका टाइम ज़ाया ना करते हुए मैं आपका स्वागत करूंगा अपने चैनल में जिसका नाम है। तो हम अपने पहले वर्ड की बात करेंगे जो कि है Hitchhiking. Hitchhiking को हम थमिंग या फिर हिचिंग के नाम से भी जानते हैं। बेसिकली एक पर्सन को एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक जाना होता है तो उसके पास दो रास्ते होते हैं। एक, या तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट पकड़े। पब्लिक ट्रांसपोर्ट करने का मतलब है कि आपको कुछ ना कुछ उसकी फ़ीस देनी पड़ेगी जो फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं होती है और फाइनेंशियली बर्डन भी पड़ता है। दूसरा रास्ता है लिफ्ट लेके फ्री में आप उस प्लेस से दूसरे प्लेस तक पहुंच जाएं। इसी को कहते हैं Hitchhiking, जहां एक पर्सन एक प्लेस से दूसरे प्लेस जाने के लिए Hitchhiking करता है, यानी कि लिफ्ट लेता है एक अजनबी के व्हीकल में जो उसे फ्री में उस प्लेस तक छोड़ता है, उसे ही कहते हैं Hitchhiking. Hitchhiking कितना सेफ है ये डिपेंड करता है आपके डिसीजन और आपके किस्मत पे। पाँच में से चार आदमी आपको अच्छे मिलते हैं और एक आदमी कहीं बुरा मिलता है तो फिर आपको लेने के देने पड़ जाते हैं। इसीलिए कई कंट्रीज़ में Hitchhiking इलीगल किया गया है। यदि आप उस कंट्री में जाते हैं या किसी भी कंट्री में जाते हैं तो उसके रूल्स और रेगुलेशन ज़रूर देख लीजिए। अब बात करेंगे Hitchhiking के कुछ टिप्स के बारे में जिसको आप अपना सकते हैं और अपने एक्सपीरियंस को बढ़ा सकते हैं। हिच हाइक करते वक्त कुछ चीज़ें आप ध्यान में रखिए, जैसे कि जब आप लिफ्ट लें या हिच हाइक करें तो पेट्रोल पंप से लीजिए, जिसको हम गैस स्टेशन भी बोलते हैं। इससे आपका फ़ायदा ये रहेगा कि आपको आसानी से लिफ्ट मिल जाती है एज़ कंपैरिजन। यदि आप हाईवे पे कभी कभार ये होता है कि वहाँ कोई बैठने की जगह नहीं होती या छाँव की जगह नहीं होती, सुबह के टाइम तो चलो टाइम कट जाता है, पर दोपहर में वहाँ खड़े रहना बहुत ही मुश्किल होता है। तो कोशिश करिए पेट्रोल पंप या गैस स्टेशन से ही आप हिच हाइक करें। दूसरा टिप ये है कि जब भी आप हिच हाइक करें तो दिन में ही करें, रात में करने से बचें, जो सेफ्टी रीज़न के लिए सही नहीं है। तो कोशिश करिए दिन में ही अपनी आप जो ट्रैवल है पूरी कर लीजिए। तीसरी टिप ये है कि यदि आप हिच हाइक करते हैं तो अपने इनर इंस्टिंक्ट पे थोड़ा भरोसा करिए कि सामने वाला कैसा बिहेवियर है, कहीं वो सस्पिशियस बिहेवियर तो नहीं है उसका, या ओवर फ्रेंडली तो नहीं हो रहा।
तो इन चीज़ों से थोड़ा सा ध्यान में रखिए। चौथा टिप यह है कि यदि आप हिचहाइक करते हैं या फिर कभी जाते हैं तो कैश ज़्यादा मत रखिए, इतना ही रखिए जितना आपका काम चल जाए। ज़्यादा रखने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि सेफ्टी रीज़न से इसको कम ही रखिए। और पांचवा टिप ये है कि यदि आप कहीं जाते हैं तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली का नंबर एक रिटर्न फॉर्म में ज़रूर रखिए। फैमिली का तो नंबर याद रहता है, कभी कभार ये होता है कि जब मुसीबत पड़ती है तो नंबर पजल होने लगते हैं और फ्रेंड्स के नंबर तो वैसे ही खासकर याद नहीं होता, तो उसका रिटर्न फॉर्म में रखिए कि यदि आपके मोबाइल बंद हो जाए या फिर कोई मिसहैपनिंग हो जाए तो आपके पास एक नंबर है जिससे आप कांटेक्ट कर सकें दूसरे को। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रख के हिचहाइक कर सकते हैं। एट लास्ट डिसीजन आपको ही लेना है और सिचुएशन के साथ डील आपको ही करना है, तो प्रिकॉशन के साथ ही ट्रेवल करिए। Hitchhiking बुरा नहीं होता है, ये कभी-कभी बहुत अच्छा निकलता है क्योंकि आपको नए-नए लोग मिलते हैं जो आपको अपने कल्चर के बारे में बताते हैं और उन हिडन प्लेसेस को बताते हैं जो गूगल पे अवेलेबल नहीं है। तो hitchhiking करना भी एक अच्छा एक्सपीरियंस होता है। बस थोड़ी सी सावधानी रखिए, अपने एक्सपीरियंस को और बेहतर करिए। अब बात करेंगे हम अपने दूसरे वर्ड की जो है Couchsurfing. Couchsurfing में बेसिकली ये होता है, जब आप एक शहर से दूसरे शहर तक पहुंचते हैं तो आप ढूंढते हैं वहाँ रहने की जगह। आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, पहला कि आप होटल, हॉस्टल या गेस्ट हाउस बुक करें। तो बेसिकली ये भी चार्जेबल होता है, इसका भी कुछ ना कुछ कॉस्ट आपको देना पड़ता है जो कि फाइनेंशियली बर्डन भी देता है। दूसरा रास्ता है कि आप किसी के यहाँ फ्री में रहें, कोई आपको अपना अकोमोडेशन दे दे कि भैया आइए रहिए हमारे यहाँ, जो कि वो फ्री में हो, इसी को कहते हैं Couchsurfing. Couchsurfing में बेसिकली आप अपने होस्ट को रिक्वेस्ट भेजते हो उनके यहाँ रहने की। होस्ट वो होता है जो उस प्रॉपर्टी का मालिक होता है, वो ऑनर होता है, जो आपको परमिशन देता है कि आप उनके यहाँ आके रह सकते हैं। Couchsurfing से फ़ायदा ये मिलता है कि आपको नए लोग मिलते हैं, नई चीज़ें जानने को मौका मिलता है, जहां अपने कल्चर को और हिडन प्लेसेस को आप जान पाते हैं। Couchsurfing करते वक्त कुछ बातें आप ध्यान में रखिए, जैसे कि पहला है कि यदि आप किसी होस्ट के यहाँ जा रहे हैं रहने के लिए, उनके लिए आप कुछ छोटा मोटा गिफ्ट लेते जाएं। कंपलसरी नहीं है पर ले जाइए, उनको ज़्यादा खुशी होगी, तो एक पॉजिटिव एटीट्यूड देखने को मिलता है। दूसरा है, यदि आप किसी प्लेस पे जाते हैं रहने के लिए तो ऐसा मत समझिए कि वो एक हॉस्टल या होटल की तरह आप गए रहने के लिए अपने में ही बिजी हैं। आप होस्ट के साथ घुलिए मिलिए, उनसे बातें करिए, उन्हें ऐसा फील ना हो कि आपने उनका यूज़ किया है सिर्फ रहने के लिए। तो इन बात का ध्यान ज़रूर रखिए। तीसरा है कि अपने को किसी भी माहौल में एडजस्ट करने को तैयार रहिए, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है होस्ट के पास ज़्यादा बेडरूम नहीं होते, उनके पास अपना ही सिंगल बेडरूम होता है, तो आपको कोई छोटी जगह मिल जाती है सोने के लिए, रहने के लिए, तो आपको उस हिसाब से एडजस्ट करना पड़ता है। कभी-कभी आपको अच्छी जगह भी मिलती है सोने के लिए, तो ये सब डिपेंड करता है आपके किस्मत पे। बाकी जाइए, रहिए, एक्सपीरियंस करिए, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है चीज़ों का। वैसे तो Couchsurfing फ्री होता है, पर आप अपने होस्ट की मदद कर सकते हैं उनके काम में वॉलंटियर करके। आपको कुछ स्पेशलाइज्ड फील्ड है तो उसकी मदद से आप अपने होस्ट की मदद कर सकते हैं। कुछ होस्ट ऐसे होते हैं जिन्हें कुछ टाइम के लिए लोग चाहिए होते हैं, शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए लोग चाहिए होते हैं, जिसके एवज में वो आपको फ्री एकोमोडेशन और फ्री फूड भी देते हैं। तो इससे आपका फ़ायदा ये होता है कि आपके, आपको कम्युनिटी पता चलती है, आप उसको समझने में मदद मिलती है। दूसरा, आपका फाइनेंशियल बर्डन भी कम हो जाता है। तो इसका एक्सपीरियंस इसमें मिलता ज़रूर है। कैसी फेंटन जो एक कंप्यूटर प्रोग्रामर थे और रहने वाले थे न्यू हैम्पशायर के, 21 साल की उम्र में उन्हें घूमने का मन किया तो उन्होंने कुछ फ़्लाइट देखी तो उन्हें मिलती है फ़्लाइट बॉस्टन टू आइसलैंड की, जो सस्ते में मिल रही थी। अब इसको उन्होंने बुक कर लिया। अब इनके पास दूसरा चैलेंज आता है कि अब वहाँ रहे तो रहे कहाँ, स्टे करने का चैलेंज था। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ आइसलैंड की वेबसाइट को हैक कर लिया, उनके डेटाबेस से 1500 स्टूडेंट के ईमेल आईडी का जुगाड़ किया। फिर उन ईमेल आईडी पे इन्होंने रैंडमली अपना मेल किया कि मैं आपके यहाँ रहना चाहता हूँ, क्या आप मुझे परमिशन देंगे रहने की। तो ऐसे करते उन्होंने मेल कर दिया। कुछ दिन बाद उन्होंने देखा कि उन्हें 50 से 100 लोग ने इनवाइट किया है, अपने यहाँ परमिशन दी है कि आप आइए हमारे यहाँ रहे। तो इसके बाद कैसे फेंटन वहाँ जाते हैं, अपना घूमते फिरते हैं। फिर जब वो लौटते हैं तो उनको ये आइडिया आता है क्यों ना मैं एक, एक कम्युनिटी बनाऊँ, एक वेबसाइट बनाऊँ जहाँ लोग ऐसे आए और एक दूसरे से जुड़ें। तो 12 जून 99 को उन्होंने कैसी फेंटन ने Couchsurfing डॉट कॉम को का डोमेन था उसको रजिस्टर किया। फिर बाद में धीरे धीरे चलती रही चीज़ें, सब कुछ होता रहा। फिर 12 जून 2004 में उन्होंने ऑफिशियली इस वेबसाइट को लॉन्च कर दिया जिसका नाम था Couchsurfing डॉट कॉम। आज सबसे ज़्यादा जो जाना जाता है, लोग जानते हैं, इस वेबसाइट को जानते हैं। मैं आपको कुछ वेबसाइट्स के नाम बता देता हूं जहां आप Couchsurfing के लिए रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। पहला तो आपने जान ही लिया Couchsurfing डॉट कॉम, दूसरा है वर्क अवे डॉट इन्फो, तीसरा है वर्ल्ड पैकर्स डॉट कॉम। यहाँ से आप Couchsurfing के होस्ट को ढूंढ सकते हैं। अब बात करेंगे Couchsurfing करते वक्त कुछ बातों का ध्यान रखने का। जब भी आप Couchsurfing के लिए किसी को रिक्वेस्ट भेज रहे हैं तो पहले होस्ट के रिव्यूज़ पढ़ें कि उन्हें लोगों ने क्या रिव्यू दिया है, उसको पहले ज़रूर देखें, उसके बिना कहीं भी रिक्वेस्ट ना भेजें। और ये भी बात को थोड़ा ध्यान में रखिए कि कोई होस्ट है, यदि वो लिखता है कि ओनली फीमेल या फिर ओनली मेल, तो वहाँ भी जाने से बचें। थोड़ा सेफ्टी रीजन भी है और थोड़ी कुछ चीज़ें हैं जिसको आपको ध्यान में ज़रूर रखना चाहिए।
तो कुल मिला के यही है कि आप रिव्यूज़ देखें और चीज़ों से बचें। बाकी एक्सपीरियंस आपको अच्छा मिलता है, Couchsurfing ज़रूर करिए। जहाँ अब बात करेंगे अपने तीसरे वर्ड की, जो है Camping. Camping एक आउटडोर एक्टिविटी है जहाँ आप अपने घर से बाहर टेंट लगा कर रहते हैं। मेनली Camping की जाती है फॉरेस्ट, माउंटेन या फिर हिली एरियाज़ में, जहाँ रिवर या लेक हो तो आपको अलग ही लेवल का एक्सपीरियंस मिलता है। अब मैं Camping की बात ट्रैवलर के पॉइंट ऑफ व्यू से करूँगा। कभी-कभी जब ट्रैवलर एक सिटी से दूसरे सिटी में जाता है या फिर किसी एरियाज़ में जाता है तो वहाँ वो होटल या हॉस्टल में नहीं रहना चाहता है या फिर उसे कोई Couchsurfing होस्ट नहीं मिलता है, तो जिससे Camping के ज़रिए वो अपने कॉस्ट को बचाना चाहता है और जो फाइनेंशियल बर्डन है उसे कम रखना चाहता है। पर कई मामलों में Camping इतना इजी नहीं होता है, उन्हें भी बहुत चैलेंजेस देखने पड़ते हैं। जैसे जब आप Camping करने जाओ, कुछ चीज़ों का ध्यान आप ज़रूर रखो, जैसे कि वहाँ की लोकेलिटी कैसी है, लोकल एरिया कैसा है, वहाँ परमिशन है कि नहीं है, आप वहाँ Camping कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, इन चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखिए। जब भी आप Camping माउंटेन, हिली या फिर किसी रिवर के साइड आप करना चाहते हो तो वहाँ इस बात पे ध्यान रखिए वहाँ कोई जानवर, सांप, बिच्छू तो नहीं आते हैं जिस पे आपको परेशानी ना हो। और ऐसे एरिया में Camping आप अकेले बिल्कुल ना करें, एक दो जन साथ में रहें तो ज़्यादा अच्छा रहता है। Camping करते वक्त कुछ चीज़ों का और ध्यान में रखिए, जैसे कि फर्स्ट एड किट अपने साथ रखिए, स्लीपिंग बैग या फिर स्लीपिंग पैड या फिर मैट्रेस जो होती है उसको रखिए, और फ्लैश लाइट रखिए। मोबाइल है तो काम चल जाता है, नहीं तो फ्लैश लाइट भी रख सकते हैं। और मच्छरों से बचने की दवा भी रखिए, या तो मच्छर काटने लगते हो तो फिर कुछ समझ नहीं आता रात में करें तो करें क्या। तो इन चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखिए। यदि आप अपनी व्हीकल से हैं तो एक पोर्टेबल Camping स्टोव भी रख सकते हैं अपने साथ, स्टोव को भी यूज़ कर सकते हैं, खाना वाना बनाने के लिए पैन वैन रख सकते हैं। तो इस चीज़ों का एक्सपीरियंस ज़रूर करिए। Camping भी बहुत अच्छा मीडियम है नेचर को एक्सपीरियंस करने का, तो Camping भी आप अपने लाइफ में कर सकते हैं। अब हम अपने चौथे वर्ड के बारे में बात करेंगे जो है Hiking. Hiking एक रिक्रिएशनल एक्टिविटी है जहां आप एक नेचुरल एनवायरनमेंट को एंजॉय करते हैं। ये एक्टिविटी एक से दो दिन की होती है, यानी शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम की होती है, जहां आप किसी हिल टॉप पे जाते हैं, वहां से आप पहले दिन जाते हैं, दूसरे दिन वापस आ जाते हैं। यहाँ की जो रोड होती है या फिर जिसको ट्रेल कहते हैं वो मैन मेड होती है, आदमियों के द्वारा बनाई गई होती है, जिसके थ्रू चलते हुए आप फॉरेस्ट या फिर नेचर को एंजॉय करते हैं। Hiking के लिए ना ही कोई स्पेसिफिक नॉलेज या स्पेसिफिक प्लानिंग या फिर स्पेसिफिक गियर चाहिए होता है, इसके लिए कुछ नहीं चाहिए होता है। आप सिंपल जाइए, Hiking करिए, फिर वहाँ से आप वापस चले आइए। तो बेसिकली Hiking का मतलब यही होता है। अब हम बात करेंगे अपने पांचवें वर्ड की, जो है trekking. trekking जो है वो Hiking से थोड़ा टफ माना जाता है। ये Hiking की तुलना में ज़्यादा दिन लेता है, जहाँ आप ज़्यादा दिन तक सफ़र करते हैं। इसके जो रास्ते होते हैं वो मैन मेड नहीं होते हैं, कच्चे पक्के रास्ते होते हैं और इस पर कोई मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन ज़्यादातर आपको देखने को कुछ नहीं मिलेगा। इसमें आप एक गोल सेट करते हैं कि आपको एक पॉइंट पे जाना है, एक माउंटेन के यदि पॉइंट पे जाना है या फिर हायर एलिवेशन पॉइंट होता है वहाँ तक आपको जाना होता है। आप उस नज़रिए से trekking करते हैं, उस नज़रिए से आप वहाँ तक पहुँचने की कोशिश करते हैं। trekking में इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, जैसे camping गियर्स, सर्वाइवल किट और फर्स्ट एड किट जैसे चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। इसका एक ही स्पेसिफिक गोल होता है कि आप एक माउंटेन के टॉप पे पहुंच के वहाँ के रिवर या फिर लेक पे वहाँ के नेचुरल एनवायरनमेंट है उसको एंजॉय करें। तो कुल मिला के trekking का मतलब यही होता है। अब हम अपने आखिरी वर्ड की बात करेंगे जो है mountaineering. ये काफ़ी चैलेंजिंग है, Hiking और trekking से काफ़ी ज़्यादा टफ है। इसमें स्पेसिफिक टेक्निकल नॉलेज की ज़रूरत पड़ती है, जहाँ ट्रेनर होते हैं, जहाँ आपको ट्रेनिंग करनी पड़ती है। इसमें जो क्लाइंबिंग की जाती है वो 5000, कम से कम 5000 मीटर की ऊंचाई होती है, उससे ऊपर इसमें जाना होता है। जैसे कि एवरेस्ट हो गया, के टू हो गया, कंचनजंगा, इन जगह पे आदमी क्लाइंब करता है। इसमें फिटनेस लेवल आपको बहुत अच्छा चाहिए, क्योंकि यहाँ आपको कई चैलेंजेस देखने को मिलते हैं, जैसे ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, एक्सट्रीम वेदर कंडीशन हो जाता है वहाँ पे, वहाँ पे और भी चैलेंजेस आते हैं जिसको आपको पार करना पड़ता है। तो इसलिए इसमें स्पेसिफिक टेक्निकल नॉलेज की ज़रूरत पड़ती है, जो कि काफ़ी टफ है Hiking और trekking के बाद। Hiking, trekking और mountaineering को यदि एक मीम की तरह मैं दिखाना चाहूँ, उनके चैलेंजेस को शो करना चाहूँ, तो मैं कुछ इस तरह शो करूँगा। तो ये था इन वर्ड्स के बारे में इंफॉर्मेशन। I hope आपको क्लियर हो गया होगा आप कि इन वर्ड्स में आपको कोई कंफ्यूजन ना हो, क्या है क्या नहीं है। जैसे कि वीडियो की शुरुआत में मैंने कहा था, इसको मैं अपने स्टाइल में कंक्लूड करूंगा, लोग क्यों यूज़ करते हैं। देखिए,
साला हिंदुस्तान में जब तक सनीमा है लोग चूतिया बनते रहेंगे।
ठीक वैसे ही जब तक सोशल मीडिया है तब तक लोग शशि थरूर बनते रहेंगे। जोक्स अपार्ट, जानना जरूरी है इन चीज़ों के बारे में। जब भी आप कहीं बाहर जाते हैं तो इन चीज़ों को से आप फैमिलियर रहिए, ताकि कोई कुछ कहे तो आपको पता हो ये चीज़ें हैं क्या। चलिए, ये था आज का वीडियो। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। यदि कोई सजेशन हो या फिर कंप्लेन हो तो नीचे comment बॉक्स में ज़रूर बताइए, जिससे मैं अपने आप को सुधार सकूं। चलिए, अब मुलाकात होती है मेरे नेक्स्ट वीडियो में। यदि ज़िंदगी रही तो मिलेंगे दोबारा, तब तक के लिए सायोनारा।